जातीय सर्वे होना चाहिए राज्यों में भी। एक ही वाजपेयी,
ये भी गंभीर समस्या है इसमें।
<laughs>
फेडरल स्ट्रक्चर कहोगे तो फिर अधिकार क्या है राज्यों को और सेंटर को क्या है, इसमें भी दिक्कत आती है।
सुप्रीम कोर्ट ने कहा है जातीय सर्वे करा सकते हैं,
देखिए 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 क्यों क्लैश करती हैं जब सेंटर के पास पावर है जातिगत जनगणना कराने का?
तो कराती क्यों नहीं,
हाँ, कब मना किया, कब मना किया?
और कराया कब?
ये नीतीश बाबू कोरी राजनीति करने की कोशिश की जा रही है और जिसमें कामयाब नहीं हो सकते।
आप तो राजनीति करते ही नहीं है। हाँ हाँ,
सुनिए, ये जो 75% की बात कर रहे हैं, क्या वो लागू हो पाएगा?
हम्म हम्म
या जिन राज्यों में इस तरह के प्रयास हुए कहीं लागू हुए सिवाय तमिलनाडु को छोड़ के, महाराष्ट्र, कर्नाटका, गुजरात, ये यस वो अलग, वो वेरी गुड, अभी तक तो नहीं हुआ।
हम्म वो भी नाइन्थ शेड्यूल में आया और नाइन्थ शेड्यूल में भी अब बदलाव हो सकता है 2008 के जजमेंट के बाद। हाँ, पर उसको भी उस पर भी दोबारा चैलेंज किया जा सकता है 2008 के बाद की पोजीशन मैं बता रहा हूं।
नाइन शेड्यूल, नाइन शेड्यूल की परिभाषा ये है कि it is not open to judicial scrutiny.
पर 2008 के वर्डिक्ट के बाद वहां भी स्क्रूटनी हो सकती है।
Yes, अरे वेरी करेक्ट, लेकिन नाइन शेड्यूल को पहले यही डिबेट करनी कि नाइन शेड्यूल में जो पार्ट गया उसको आप छेड़ सकते हो कि नहीं छेड़ सकते, तो अभी तक आंसर है नो।
हम्म हम्म
ऑलरेडी ऑलरेडी सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट है, लेकिन जब जी जी हाँ, very correct,
तो ये पिछहत्तर फीसदी आरक्षण पे आपने जो सवाल उठाया, तो ये इंदिरा साहनी जजमेंट उन्नीस सौ बानवे की, उसमें तो पचास फीसदी की वो लक्ष्मण रेखा उनचास दशमलव पांच फीसदी की to be precise, तो वो दस परसेंट आपने इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन को दे दिए।
very correct, very correct, very correct, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है।
आप करें
इस ना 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 ऐसे नहीं ना, ऐसे नहीं, देखिए ना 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 वो वो नहीं, वो नहीं है।
तो वही रासलीला कैरेक्टर ढीला वाला चक्कर हो जाता है। आप करें सेवा।
अरे नहीं भाई नहीं, ये इंदिरा साहनी की जजमेंट नौ जजेस की जजमेंट है कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच की, फुल कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच, उसमें उन्होंने सीलिंग बना दी।
हाँ। हम्म हम्म
अब ये जब इस सरकार ने ई डब्ल्यू एस टेन परसेंट का किया तो वो जजमेंट आई पांच जजेस के सामने, तो पांच जजेस नाइन जजेस का फैसले को ओवररूल नहीं कर सकते हैं।
हम्म हम्म हम्म
पांच जजेस ने क्या डिसाइड किया कि हाँ जी हाँ, आप इस कैटेगरी का कर सकते हो ई डब्ल्यू एस में, तो वो भी अभी पेच अटका हुआ है और इसीलिए अभी सारे राज्यों ने लागू नहीं किया है, with all respect to you.
हम्म हाँ, मतलब केंद्र ने एक इफी लॉ पास कर दिया है,
और तीसरी बात यह है, केंद्र की नीयत यह है कि ई डब्ल्यू एस को भी मिलना चाहिए। अब उसके लिए रास्ते
तो नियत वही नियत बिहार सरकार की है, पिछड़ों को मिलना चाहिए, पिछहत्तर फीसदी कर दिया आपने, साठ फीसदी किया।
कहाँ हैं? दो, अरे नहीं नहीं नहीं, दो हजार सात, अरे संदीप, संदीप जी आप, आप सुनते नहीं हो, नहीं नहीं
हरियाणा सरकार ने तीन साल पहले पिछहत्तर फीसदी लोकल लोगों के लिए नौकरियों का आरक्षण का ऐलान कर दिया, कल खारिज कर दिया पंजाब हरियाणा हाई कोर्ट ने।
संदीप, क्वेश्चन, क्वेश्चन आप कर रहे हो तो जवाब तो ले लो।
हाँ,
हम ये कह रहे हैं कि नीतीश बाबू कोरी राजनीति कर रहे हैं।
अच्छा,
अच्छा, दो हज़ार सात में इन्होंने क्या किया था दलित और महादलित को कैटेगराइज कर दिया था, पिछड़ा और ईबीसी जो अति पिछड़ा बना दिया था इन्होंने। क्या कर दिया उसके लिए? आज ये वीडियो चल रही है।
2008 में गुजरात सरकार ने भी किया, उसी के तहत प्रधानमंत्री मोदी पिछड़ी जाति में आए।
अरे अरे सुनो सुन, सुनो सही ना, इस बात पूरी नहीं करने, इसी में वीडियो चल रहा है।
हाँ हाँ
वो नए शिक्षक अपॉइंट किए उन्होंने बिहार में, वो ज्वाइन करने गया तो वहां खेत पड़ा हुआ, खलिहान पड़ा, कहाँ ज्वाइन करे?
हाँ, हाँ।
बिहार खाली नारेबाजी से काम चलने वाला नहीं है, जबकि ये हमारा नारा था कि जिसकी जितनी संख्या भारी उसकी उतनी हिस्सेदारी।
तो ये अनुप्रिया पटेल, ओम प्रकाश राजभर, संजय निषाद, आप भी ऑन रिकॉर्ड जातिगत जनगणना होनी चाहिए, केंद्र सरकार कराए, केंद्र सरकार कराए।
हम भी, हम भी ये ऑन रिकॉर्ड, हम भी, हम भी ये हम उससे भी आगे निकल गए, बिल्कुल हम उससे भी आगे कह रहे हैं। खाली एक सेकंड, वो तो हो जाएगी, उसमें चिंता नहीं,
तो अभी तो वो शुरू ही नहीं हुई है जनगणना, तो उसमें जातिगत जनगणना आनी चाहिए।
बिल्कुल आनी चाहिए, सौ परसेंट आनी चाहिए। और उसके आगे हम क्या कह रहे हैं, हम ये कह
तो क्या है मजबूरी कि हां नहीं करती बीजेपी?
ना कब किया, ना नहीं, ना कब किया, अभी अमित शाह जी
हां कब किया? हां ना करने का मतलब होता है कि ना कर दिया।
नहीं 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 नहीं, अमित शाह जी ने पब्लिकली स्टेटमेंट दी कि हाँ, इससे पहले प्रधानमंत्री कह चुके, इस संदीप जी
ये तो अब दी है, पर नित्यानंद राय से लेकर गृह राज्य मंत्री से लेकर तमाम मंत्री कह चुके हैं कि हम नहीं कराएंगे।
प्रधानमंत्री जी की स्टेटमेंट भूल गए आपके, जब नीतीश बाबू तेजस्वी यादव वर्मा डेलीगेशन लेके उनसे मिलके आए थे और नीतीश बाबू ने बाहर आके प्रेस में कहा कि प्रधानमंत्री जी ने जातिगत जनगणना कराने से इनकार नहीं किया है।
हां कहां किया, कहा है?
तो हम तो अरे भाई कब कराएंगे ये सवाल आप पूछ सकते हो कि कब कराओगे भाई, that's it.
तो वही तो वही तो पूछ रहा हूं।
तो वो कराने का सरकार का जिम्मा है, सरकार ने अपनी कमिटमेंट दिखा दी, सरकार ने अपनी डिक्लेरेशन दे दी। अब आज कराएंगे, दो दिन बाद कराएंगे, वो सरकार को डिसाइड करने दीजिए। क्या चुनाव के दौरान जातिगत जनगणना हो जाएगी?
अच्छा,
क्या नहीं हो सकती? आंसर ये तो let them decide. लेकिन उनकी नीयत बड़ी साफ है। लेकिन हम इसके साथ एक बात और करें प्लीज, खाली जातिगत जनगणना नहीं, खाली
तो, तो जातीय जातीय सर्वे की बात कांग्रेस चारों राज्यों में अपने घोषणा पत्र में लिख रही है, बीजेपी लिख दे, राज्यों में तो घोषणा पत्र संकल्प पत्र जारी कर रही है ना।
संदीप जी ऐसे नहीं होगी बहस, ऐसे नहीं होगी बहस। हम क्या, हम हमारी बात ये सुनिए, हम ये कह रहे हैं जातिगत जनगणना खाली से काम नहीं चलेगा, हिस्सेदारी चाहिए, हिस्सेदारी।
तो हिस्सेदारी तभी तो हो पाएगी, नहीं तो नौ सौ तिरानवे ऐसी जातियां हैं पिछड़ी जातियों में जिनको आरक्षण मिला हुआ है, उनको दो दशमलव आठ छह फीसदी दाखिले और नौकरी मिली है। नौ सौ तेईस ऐसी जातियां हैं, एक भी नौकरी नहीं, एक भी दाखिला नहीं।
अरे चार लाख छिहत्तर हजार तीन सौ तैतालीस जातियां हैं टोटल, प्लीज किसको क्या मिला?
हाँ ना ना ना, इसमें सैंतीस सौ हैं ये पिछड़ी जातियां
जो डाटा के हिसाब से पिछड़ी नहीं, टोटल जाति मैं बता रहा हूं।
ना, सैंतीस सौ टोटल जाति की बात नहीं कर रहा हूं, पिछड़ी जातियों की बात कर रहा हूं।
हाँ मैं टोटल की बात कर रहा हूं, मैं टोटल की बात कर रहा हूं।
उसमें मैंने लगभग उन्नीस सौ जातियों का आंकड़ा दिया है आपको।
अरे अरे एक बात सुनिए ना, मंडल कमीशन कौन लेके आया? हम लेके आए। वीपी सिंह की सरकार थी, रामविलास पासवान जी उसमें वेलफेयर मिनिस्टर थे, और हम लेके आए और हमने लागू किया।
हाँ हाँ हाँ,
देखिए जातिगत जनगणना हो या ना हो, नियत
हम में हम में तब बीजेपी नहीं थी, बीजेपी उस वक्त भी इसके खिलाफ थी।
बीजेपी की बात, हम सच्चाई कांग्रेस इसके खिलाफ थी, कांग्रेस भी इसके खिलाफ थी, कांग्रेस लाई नहीं कभी भी, और हम लेके आए जैसे ही मुका।
तभी मंडल कमंडल की राजनीति चली थी। हाँ हाँ,
हमने टेक्निकल नहीं किया कि जातिगत गणना है कि नहीं है, होगी कि नहीं, हमने फौरन लागू कर दिया।
करना पड़ा है क्योंकि जात, जातिगत जनगणना राज, राज्यों का अख्तियार नहीं है, वो केंद्र सरकार करा सकती है, जातीय सर्वे करा सकते हैं।
संदीप जी एक सवाल का जवाब देते हैं, अभी तक जिन राज्यों ने ढपलपी बजा के
हाँ, तो मतलब आप जातिगत जनगणना के पक्ष में है ना?
सौ परसेंट नहीं दो सौ परसेंट, और उसके
मई 2024 में होनी चाहिए जातिगत जनगणना, जब।
जितनी जल्दी हो उतनी जल्दी होनी चाहिए, जितनी जल्दी होनी चाहिए उतनी जल्दी करनी चाहिए।
जैसे ही घड़ी का कांटा दोपहर ढाई पे आए, बबीता जी का दिल सास बहू साजिश के लिए मचल जाए। और ये है इनकी बहू, पूरे दिन ऑफिस की टेंशन हो जाए गॉन जब ये करें अपना फेवरेट शो फ्री टाइम पे ऑन। <laughs> इनकी तरह आप भी देखें अपना फेवरेट शो अपने टाइम पर और डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइव ऐप अपने स्मार्ट टीवी पर।
ABP NEWS आपको रखे आगे।